Everyone, welcome to my YouTube channel sociology classes. आज हम प्रीवियस ईयर के 2016 के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे पीजीटी के सोशियोलॉजी के। तो एक वीडियो मैंने इसकी अपलोड कर दी है, ये सेकंड वीडियो है और एक मैंने पूरा पेपर 125 क्वेश्चन जो थे तो उसे मैंने कर दिया है, अपलोड कर चुकी हूँ मैं। ये दूसरा पेपर है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यदि आप इसी तरीके से जुड़ना चाहते हैं और प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और कंटेंट की, कॉन्सेप्ट की वीडियोस वगैरह मैं डालती रहती हूँ। यदि कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। साइबर अपराध, साइबर क्राइम वह अपराध है जो कंप्यूटर नेटवर्क एवं हार्डवेयर के प्रयोग द्वारा होता है। तो ये जो परिभाषा है किसने दी है? आंसर हमारा बी राइट है, गार्डन व फोर्ड ने। नेक्स्ट है प्रतिस्पर्धा और संघर्ष में अंतर। तो क्या अंतर है? ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं सभी राइट हैं, तो पढ़ लेते हैं ऑप्शन। प्रतिस्पर्धा कम मात्रा में पृथक्करण करती है जबकि संघर्ष अधिक मात्रा में। प्रतिस्पर्धा व्यक्ति और समाज दोनों को लाभ पहुंचाती है जबकि पृथक्करण दोनों को हानि पहुंचाता है। प्रतिस्पर्धा सामाजिक प्रगति में सहायता करती है जबकि संघर्ष में बाधा पहुंचाता है। तो ये ऑप्शन, तीनों ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा शब्द सदस्यता को व्यक्त नहीं करता है? तो कौन सा शब्द व्यक्त नहीं करता? संस्था, इंस्टीट्यूशन शब्द व्यक्त नहीं करता है सदस्यता को। बाकी जो ऑप्शन है वो सदस्यता को व्यक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, व्यक्ति की विचार शक्ति लुप्त हो जाती है प्रायः कहाँ? भीड़ में। आंसर हमारा बी राइट है। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार मृत्यु दर, मोर्टेलिटी रेट जो है टू थाउजेंड सॉरी थाउजेंड प्रति कितनी है? तो कितनी है? थाउजेंड में seven point four eight. D answer हमारा राइट है। नेक्स्ट, भावुकता, इमोशनैलिटी प्रबलता होती है किसमें? अधिक भीड़ में। बी आंसर हमारा राइट है। नेक्स्ट, प्राथमिक समूह की अवधारणा दी है। प्राथमिक समूह की अवधारणा किसने दी है? तो सी एच कूले जी ने। आंसर हमारा कूले ने। आंसर हमारा ए राइट है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक समूह है? तो प्राथमिक समूह कौन सा है? परिवार, पड़ोस, खेल का, बच्चों का जो खेल का समूह है वो, ये दोनों ही प्राथमिक, तीनों ही प्राथमिक है। तो आंसर हमारा डी राइट है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समूह है? परिवार, बच्चों का खेल समूह, ऑफिस या पड़ोस। तो द्वितीयक समूह में आता है हमारा पड़ोस, सॉरी ऑफिस, पड़ोस और बच्चों का खेल समूह, परिवार, ये तो प्राथमिक समूह में अभी हमने देखा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्थानीय समूह है? तो स्थानीय समूह कौन सा है? जनजाति, ट्राइब्स। आंसर हमारा सी राइट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जनांकिकीय प्रक्रिया है? तो जनांकिकी प्रक्रिया कौन है? आंसर हमारा ए राइट है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारे प्रजननता और मृत्यता। नेक्स्ट, सशक्त कार्य दल एम्पावर्ड एक्शन ग्रुप में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? पंजाब। आंसर हमारा बी राइट है, एम्पावर्ड एक्शन ग्रुप में। नेक्स्ट, जाति की परिभाषा क्या है? तो जाति की परिभाषा जो है, जाति एक बंद वर्ग है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? जाति और वर्ण दोनों समाज का स्तरीकरण करते हैं। तो आंसर हमारा सी राइट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित <clears throat> सॉरी किसने समाज के भौगोलिक भाग्य निर्णायकवाद का सिद्धांत दिया है? तो किसने दिया है? हंटिंगटन ने। आंसर हमारा ए राइट है। संस्कृति संकुल विभिन्न कालों में विकसित हो कर अन्य भागों में प्रसारित हो रही है। ये प्रसारवाद का जो समर्थक हैं और जो ये कौन परिभाषा है किससे संबंधित है, जो विचारक दिए हुए हैं, तो ये सभी से संबंधित है। ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं, ग्रेबनर, एंकरमैन, लोवी और इलियट और मेरी, ये तीनों ही मतलब चारों ही ऑप्शन राइट हैं। उपयुक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट, संस्कृति का विकास मानव कर पाया पर पशु नहीं कर पाया। संस्कृति का विकास, तो इसका ऑप्शन है डी राइट। बोलने की क्षमता मनुष्य में होती है, सीधे खड़े होने की क्षमता मनुष्य में होती है, उंगलियों और कलाइयों की कार्य क्षमता भी मनुष्यों की होती है, पशुओं में ये प्रवृत्ति नहीं पाई जाती। निम्नलिखित में से कौन सा कथन हंटिंगटन द्वारा दिया गया है? तो हंटिंगटन द्वारा कौन सा कथन दिया गया है? समाज के भाग्य का निर्णय भौगोलिक परिस्थितियां करती हैं। ये हंटिंगटन मानते हैं कि जो समाज के भाग्य भाग्य है, समाज का जो कार्य, जो चीज़ें परिवर्तित होती हैं या वो भौगोलिक वातावरण, भौगोलिक परिस्थितियों के कारण होती हैं। तो इसलिए समाज के भाग्य का जो निर्णय लेता है वो भौगोलिक परिस्थितियाँ लेती हैं।
नेक्स्ट, संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित हिस्सा है। यह जो कथन है, ये कॉन्सेप्ट किसने दिया है? तो हर्शकोविट्ज ने। आंसर हमारा ए राइट है। नेक्स्ट, रूथ बेनेडिक्ट का नाम निम्नलिखित में से किस अवधारणा के साथ जुड़ा हुआ है? तो किसके साथ जुड़ा हुआ है? सांस्कृतिक प्रतिमान के साथ। आंसर हमारा सी राइट है। समाज में किस स्थिति को सांस्कृतिक विडंबना कहा जाता है? तो कौन, किसको कहा जाता है? आंसर हमारा बी राइट है। जब संस्कृति के दो पारस्परिक निर्भर भागों में से एक भाग दूसरे भाग से पिछड़ जाता है तो क्या विडंबना आ जाती है? सांस्कृतिक सांस्कृतिक विडंबना। नेक्स्ट, औपचारिक संबंध निम्नलिखित में से किन समूहों का लक्षण है? औपचारिक संबंध अनौपचारिक प्राथमिक समूह में पाए जाते हैं, अनौपचारिक संबंध प्राथमिक समूह, औपचारिक संबंध जो सिर्फ ड्यूटी पूरी करने जैसे होते हैं वो द्वितीयक समूह में आते हैं। ठीक है, ऑफिस है, द्वितीयक श्रेणी के हैं तो उसमें सिर्फ काम इंसान ड्यूटी करता है और मतलब काम से काम मतलब रखा जाता है इसमें, तो वो द्वितीयक समूह में आते हैं। नेक्स्ट, जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है। जाति व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी क्या है? अंतर्विवाह, इंडोगैमी। नेक्स्ट, आधुनिक समाज में अधिकांश सामाजिक स्थितियाँ होती हैं। जो आधुनिक समाज है उसमें अधिकांश स्थितियाँ कैसी होती हैं? अर्जित। अर्जित का मतलब होता है प्रयास द्वारा उसे प्राप्त करना, जो हम मेहनत से प्राप्त करते हैं वो होती है अर्जित परिस्थिति, अर्जित। और प्रदत्त होती हैं जन्म से जो हमें प्राप्त होती हैं वो। नेक्स्ट, समाज में प्रदत्त सामाजिक स्थिति तय होती है इस आधार पर, किस आधार पर होती है? तो जन्म के आधार पर। तो प्रदत्त जो होती है वो जन्म के आधार पर होती है और अर्जित होती है वो हमें मेहनत करके प्राप्त होती है। जैसे हम शिक्षा ग्रहण करते हैं तो अर्जित करते हैं उसे, और हम जन्म लेते हैं, संसार में आते हैं तो हाथ पैर जो हमारी मिलते हैं वो जन्म से हमें मिलते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विचारक सांस्कृतिक विडंबना के सिद्धांत के लिए जाना जाता है? तो ये कौन है? आर्गमन और निमकॉफ। तो आर्गमन जी हैं सांस्कृतिक विडंबना के। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? ए, व्यक्तित्व की जड़ें संस्कृति में होती हैं।
निम्नलिखित कथन पर टिप्पणी कीजिए। एक व्यक्ति ना तो मानव पैदा होती है और ना ही सामाजिक, वह वह दोनों ही होता है समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा। तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही है, क्योंकि जो व्यक्ति होता है वो उस समय ना व्यक्ति होते हैं ना मानव हो, होता है। एक व्यक्ति ना तो मानव पैदा होती है और ना ही सामाजिक, वो यहाँ पे समाजीकरण के द्वारा ही अपने आप को स्टैब्लिश करता है संसार में। नेक्स्ट, समाजीकरण एक प्रक्रिया है, ऑप्शन हमारा ए राइट है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को बनाने की। समाजीकरण के द्वारा ही व्यक्ति का व्यक्तित्व निखारा जाता है, बनाया जाता है। सामाजिक नियंत्रण का सबसे महत्वपूर्ण अभिकरण है, तो क्या है? परिवार। सामाजिक नियंत्रण का महत्वपूर्ण अभिकरण। नेक्स्ट, मुस्लिम विवाह का स्वरूप इनमें से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? जीहर। आंसर हमारा सी राइट है। एक सार्थक जीवन के लिए भारतीय विचारधारा में कौन से चार पुरुषार्थ बताए गए हैं? तो ये तो इजी है, नाइन टेंथ ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा, धर्म अर्थ काम मोक्ष। 2005 की घरेलू हिंसा डोमेस्टिक वायलेंस अधिनियम में क्या नहीं सम्मिलित है? तो क्या नहीं सम्मिलित है? ऑप्शन हमारा ए, वास्तविक दुर्व्यवहार नहीं सम्मिलित है, लैंगिक दुर्व्यवहार, भावनात्मक, मौखिक, ये सम्मिलित है। नेक्स्ट, संयुक्त परिवार सामाजिक जगत का एक छोटा रूप है, सही है या गलत? जो परिवार है, संयुक्त परिवार सामाजिक जगत का एक छोटा स्वरूप है, सही है, पूर्णतया सही है। व्यवस्था के रूप में जाति एक बहुत अच्छी व्यवस्था है, पर जब वह जातिवाद के रूप में परिवर्तित हो जाती है तब वह बहुत हानिकारक हो जाती है। यह टिप्पणी है, सही या गलत? पूर्णतः गलत। जजमानी व्यवस्था पाई जाती है भारत के गाँव में। गाँव में जजमानी व्यवस्था पाई जाती है, अब तो वो भी नहीं है, पहले पाई जाती थी। किस नातेदारी संगठन में मातृवंशी व्यवस्था विद्यमान है? तो मातृवंशी व्यवस्था कहाँ पाई जाती है? गारो नातेदारी में। The position of women in Hindu civilization, ये बुक किसने लिखी है? ये लिखी है आल्तेकर ने। नेक्स्ट, भारतीय शास्त्रों के अनुसार स्त्री धन किसे कहते हैं? तो स्त्री धन किसे कहते हैं?
आंसर हमारा ए राइट है। उसके स्वयं के विवाह के समय तथा उसके स्वयं के तथा उसके पति के परिवार में अन्य किसी अवसर पर उसे दिया जा गया धन या वस्तु। नेक्स्ट, ग्रामीण भारत के विकास में प्रमुख बाधा कौन सी है? तो प्रमुख बाधा कौन सी है? अशिक्षा। बाकी तो है ही, लेकिन इम्पॉर्टेंट सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग अशिक्षा। नेक्स्ट, वर्तमान भारत में पंचायती राज्य पंचायती राज कैसी अवधारणा है? राजनीतिक। सो सिंपल। नेक्स्ट, कालांतर में पारिवारिक संगठन के दृष्टिकोण से पश्चातीकरण है। हानिकारक। कालांतर के पारिवारिक जो संगठन है उसके अकॉर्डिंग। हमारे वर्तमान समाज की विशेषता है सार्वभौमिकरण। आंसर सी राइट है। धर्म निरपेक्षीकरण सेकुलराइजेशन का अर्थ है क्या है? सभी धर्मों को समान सम्मान देना। <clears throat> ए राइट आंसर हमारा। नेक्स्ट, आधुनिकीकरण मॉडर्नाइजेशन का अर्थ है क्या है अर्थ? प्रत्येक तरीके पर विवेकपूर्ण तरीके से विश्वास करना। आंसर सी राइट है। नेक्स्ट, समाज की संरचना गतिशीलता किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं समाज की गत, समाज की संरचना गतिशीलता? आंसर हमारा है डी, जब समाज की संस्थाओं में परिवर्तन होता है। Okay, next, sociology of religion किसकी पुस्तक है? तो ये सोशियोलॉजी ऑफ रिलीजन किसकी बुक है? मैक्स वेबर की है। धर्म के बारे में मैक्स वेबर ने छह धर्मों की बात की है उन्होंने, तो उस कॉन्सेप्ट को भी हम समझाएँगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्वनिर्देशित समाज पर निर्देशित समाज तथा परंपरा निर्देशित समाज की अवधारणा किसने दी? तो ये दी है रिजमैन ने, डेविड रिजमैन ने। आंसर हमारा नेक्स्ट, औद्योगिकरण इंडस्ट्रियलाइजेशन का एक प्रभाव ग्रामों से नगरों की ओर उत्प्रवास है, जिसका नगरीकरण पर कुछ प्रभाव भी है। ग्रामों से नगरों की ओर उत्प्रवास का बुरा प्रभाव क्या है? तो क्या बुरा प्रभाव है? जनाधिक, ये प्रभाव है। नेक्स्ट, तेज नगरीकरण तेज नगरीकरण अर्बनाइजेशन की सबसे प्रमुख समस्या कौन सी है? तो समस्या है शहरों की अनियंत्रित वृद्धि और विकास। आंसर हमारा ए राइट है। नेक्स्ट, वर्तमान भारत में ग्रामीण नेतृत्व को निर्धारित करने वाला प्रमुख कारक कौन सा है? तो कारक है हमारा जातिवाद। बी आंसर राइट है। कौन सी स्थितियाँ सामाजिक विघटन को बढ़ाने में मदद करती हैं? तो बढ़ाने में मदद करती हैं स्थिति व उनके कार्यों में असंतुलन। आंसर हमारा ए राइट है। नेक्स्ट, अपने जीवन को भगवत गीता में वर्णित कर्म के सिद्धांत के अनुसार जीना वैयक्तिक विघटन को रोकने का सर्वोत्तम तरीका है। नेक्स्ट, जब प्रतिस्पर्धा अपने नियमों का अनुपालन नहीं करती है तब वह रूपांतरित हो जाती है। तो किसमें रूपांतरित हो जाती है? संघर्ष में, जब प्रतिस्पर्धा नियमों का पालन नहीं करती है। तो ये थे हमारे आज के MCQs। नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का जो 101 वाल से 25 रह गए हैं इसमें इस सीरीज़ के, तो वो लेके आऊँगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। और कोई क्वेरी या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thanks for watch.